तो हेलो गाइज, ये है मेरा Vlog 57 and yes welcome back to the new vlog. So यार आज का Vlog मैं थोड़ा सा लेट चालू कर रहा हूँ because मैं सुबह उठ के एक काम में बिजी हो गया था। Then फिर मुझे अपने स्कूल जाना पड़ा था माइग्रेशन सर्टिफिकेट कलेक्ट करने। Then अब मैं फाइनली बैठा हूँ। आज हम लोग अपने डेली टारगेट्स बनाते हैं एंड फटाफट उसे खत्म करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि आज का टाइटल है कि मैं कम टाइम में अपनी प्रॉपर पढ़ाई एंड प्रॉपर टारगेट्स कैसे कंप्लीट कर ले रहा हूँ ना, तो वो मैं आगे आपको अपने पूरे Vlog में दिखाऊंगा कि मैं कितने टाइम में क्या कर रहा हूँ एंड जो जो थॉट्स हैं मेरे इसके रिलेटेड मैं वो आपको बताऊंगा। ऐसा नहीं है कि मैं आपको कोई एक प्रॉपर टिप देने वाला हूँ या कोई स्ट्रेटेजी देने वाला हूँ कि ये स्ट्रेटेजी फॉलो करो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ओके, तो मैंने आज के लेक्चर के अकॉर्डिंग ये पूरा प्लान बना लिया है। लाइक मुझे फिजिक्स का लेक्चर देखना है, उसके डीपीपीस करना है एंड केमिस्ट्री का मैं पीडीएफ ही देखूंगा अगर कोई इजी टॉपिक रहा तो, एंड अगर कोई टॉपिक ऐसा रहा जो मुझे देखना है उसका लेक्चर तो मैं उसका लेक्चर कर लूँगा। साथ ही मैं उसके डीपीपीस तो करूँगा ही, और आज मैं रेस्पिरेशन का वन शॉट करूँगा। अब देखते हैं कि यूट्यूब के यकीन वाले चैनल पे रेस्पिरेशन का वन शॉट विपिन सर ने या फिर आकांक्षा मैम ने डाला है कि नहीं। एंड, uh, उसके बाद तो अपना 75 डेज चैलेंज जो है रिवीजन का वो करूँगा। कौन से चैप्टर कौन सा टॉपिक है वो मैंने अभी तक डिसाइड नहीं किया एग्जैक्टली, तो जो मैं डिसाइड करूँगा वो मैं अपने शॉर्ट्स में वैसे भी आपको दिखाई दूंगा, तो वहाँ पे चेक मार लेना आप लोग। बाकी यही है, चलो इतना सब करते हैं अपन एंड इसको रखता हूँ मैं। तो भाई आज मैंने अपने साथ में टाइमर भी चालू कर दिया ताकि मुझे पता लगते रहे कि मैं कितने टाइम में कितना लेक्चर कर रहा हूँ, तो फिर मुझे आइडिया लग जाएगा कि मुझे किसको कितना टाइम देना है एंड मैं किसे ज़्यादा टाइम दे रहा हूँ, किसे कम टाइम दे रहा हूँ। ऑल्सो मैंने इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आपको चाहिए तो आप जाके बाय कर सकते हो। तो गाइज मैंने अभी आधा लेक्चर किया एंड अब मुझे खाना खाने जाना था, तो मैं सोचा कि ये लेक्चर बाद में कंटिन्यू करूंगा, फिलहाल खा लेता हूँ। उसके बाद फिर मुझे 75 डेज चैलेंज का वॉइस ओवर भी करना है एंड एडिटिंग भी करना है। Then फिर, uh, मे बी मैं चैलेंज कर लूँगा, उसके बाद फिर लेक्चर कंटिन्यू करूँगा या तो पहले लेक्चर करूँगा, देख लूँगा मैं कैसा करना है, तो आपको मैं दिखाऊंगा Vlog में आगे, ठीक है। तो गाइज चलो अभी अपना अच्छा खासा ब्रेक हो गया, लाइक मैं खाना भी खा लिया, then फिर मैंने नहा भी लिया एंड थोड़ा बहुत ब्रेक लिया एंड अब जाके मैं फाइनली बैठा हूँ। तो अभी तो यार 75 डेज रिवीजन चैलेंज ही करते हैं, उसके बाद ही मैं लेक्चर वगैरह करूंगा। लेकिन यार उसके पहले मुझे एडिट भी करना है यार, तो सबसे पहले मैं एडिट कर लेता हूँ फिर पढ़ने बैठूंगा। यार वैसे तो बहुत से लोग मुझे पूछ पूछ के परेशान कर दिए कि भाई तुम एडिटिंग कैसे करते हो, उस पर वीडियो बनाओ ना, उस पर वीडियो बनाओ ना। जैसे कि मैं कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहा हूँ वो सब मैंने ऑलरेडी अपने पहले के Vlog में शेयर कर रखा है। बाकी रही बात एडिट कैसे करना है, तो यार वो तो सबका अपना अपना चॉइस रहता है, राइट। वो तुम्हारी अपनी क्रिएटिविटी है, तुम्हें जैसी चीज़ें दिख रही है उसे एनालाइज करो। लाइक तुम्हारा इमेजिनेशन वैसा होना चाहिए कि अगर ये 2-3 क्लिप्स है तो मैं उसे ऐसे अरेंज करूँ एंड ऐसे इनमें इफेक्ट्स डालूँ ना कि वो जाके वैसे बन जाए। तो वो चीज़ें पहले से ही दिमाग में इमेजिन करके चलनी पड़ती है, तो जाके आप एक प्रॉपर आउटपुट दे पाओगे। एनीवेज इससे ज़्यादा अभी नहीं बता रहा मैं, बाकी अपने अगले Vlog में शेयर करता रहूँगा। तो गाइज एडिटिंग खत्म हो चुकी है एंड मैंने अभी इसे रेंडर पे लगा दिया है, तो अभी फटाफट ये रेंडरिंग हो जाएगा पूरा, तब मैं इसे अपलोड कर दूंगा। एंड, uh, चलो यार अब मैं फाइनली बैठता हूँ अपना आज का चैलेंज करने को।
ओके, तो चैलेंज तो अपन ने चालू कर लिया एंड अभी मैं सबसे पहले biology की एनसीईआरटी रीड करूंगा। तो फटाफट ये रीड करने के बाद मैं इसकी क्वेश्चन प्रैक्टिस करूंगा। क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए मैं बुक यूज़ करने वाला हूँ biology का NCERT extract by Disha publication. And यार ये बुक आपने मुझे कई बार मेरे शॉर्ट्स में यूज़ करते हुए देखा होगा, because क्या है कि उसमें अपने को डेली बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चन करने थे। एंड इस बुक में ना Neet में जो टाइप के क्वेश्चन आते हैं ना वो सारे टाइप के क्वेश्चन है, वो भी भर भर के, साथ ही में ट्रेंड एनालिसिस भी है हर चैप्टर के स्टार्टिंग में। बाकी इसमें पूरी एनसीईआरटी वन लाइनर फॉर्मेट में भी कवर की गई है, साथ ही में बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स भी स्टार्टिंग में मेंशन कर दिया है। साथ ही में इसमें एक बहुत ही यूनिक फीचर है एनसीईआरटी लोकेटर, जिसमें कि आपको हर क्वेश्चन में ना साथ में एनसीईआरटी पेज नंबर भी दिया रहेगा, न्यू एनसीईआरटी और ओल्ड एनसीईआरटी दोनों का, ताकि यार हमें पता चले कि ये क्वेश्चन एक्चुअल में है किस पेज का। इसमें आपको 6000 से भी ज्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चन मिल जाएंगे, आपको एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के भी क्वेश्चन मिल जाएंगे और आपको PYQs, match the columns, statement types and assertion reason वाले ये सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। एंड हाँ, ऐसा ही नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन ही क्वेश्चन, आपको सारे क्वेश्चन के सॉल्यूशन मिलेंगे एकदम डिटेल में। चलो लगे यार ये बात भी बता दो कि Neet में 80% से भी ज़्यादा क्वेश्चन इसी बुक से थे। और हाँ, ये बुक अभी अभी अपडेट हुआ है एंड इस बुक में ना इस साल का Neet का पूरा पेपर भी मिल जाएगा आपको साथ में, एंड साथ में बहुत सारे मॉक टेस्ट भी है। तो यार ये बुक तो मुझे वर्थ बाइंग लगा, तो इसलिए मैंने ले लिया। एनीवेज अगर आप ये लेना चाहते हो तो नीचे मैंने लिंक डाल रखा है, तो आप ले सकते हो वहां से। एंड वो भी तीनों सब्जेक्ट के लिए अवेलेबल है, तो अगर आपको चाहिए तो आप सारे सब्जेक्ट के भी मंगा सकते हो। तो चलो अभी मैं इसके कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेता हूँ। वैसे मैंने अपने हर शॉर्ट्स में और हर वीडियोस में बता रखा है कि मैं इस चैलेंज को एज ए रिवीजन चैलेंज ले रहा हूँ, तो इसीलिए मैं सारे सब्जेक्ट कर रहा हूँ, थोड़े थोड़े ही कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मुझे आज एक ही दिन में दस दस चैप्टर निपटाना है, ऐसा नहीं है। एंड हाँ, जो जो मेरे साथ ये चैलेंज फॉलो कर रहा है ना, लाइक इसका आधा भी फॉलो कर रहा है या अपने हिसाब से जैसे भी कर रहे हो, मुझे ज़रूर से बताओ कि आपको रिवीजन में हेल्प मिल रही है कि नहीं, ये कमेंट में बता के जाना, ठीक है? Because मुझे तो रिवीजन में बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रही है इससे। तो गाइज मेरा 75 डेज रिवीजन चैलेंज भी पूरा हुआ अभी। एंड यार मैं टाइमर जैसी दिखाने जा रहा था ना, ये देखो ये पूरा क्लॉक ही रीसेट हो गया। ऐसा भी नहीं टाइमर, ये पूरा क्लॉक रीसेट हो गया। वो एक्चुअली मैं इसको स्टॉप करने जा रहा था एंड शायद मैंने 2-3 बार बटन दबा दिया ना, तो वो ऑटोमेटिकली पूरा ही रीसेट हो गया। तो यार ऑलमोस्ट टू आवर्स, टू आवर्स फोर्टी मिनट्स हुए थे। मतलब मैंने 40 मिनट्स पहले फिजिक्स का लेक्चर किया था एंड उसके बाद मैंने 2 आवर्स ये 75 डेज चैलेंज किया था, तो वो पूरा मिला के 2 आवर्स 40 मिनट हो गया। चलो कोई ना, अभी मैं इसको भाई दोबारा से टाइमर चालू करके बैठूंगा एंड, uh, अब इसके बाद देखते क्या करना है। अब मैं शायद खाना खाने जाऊंगा, उसके बाद फिर फिजिक्स का लेक्चर कंटिन्यू करूंगा एंड then D P Ps वगैरह करके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। हाँ, तो अगर मैं बात करूँ फिजिक्स के लेक्चर में नोट्स बनाने की ना, तो मैं देखो नोट्स नहीं बना रहा because मैंने लास्ट ईयर ही अपने शॉर्ट नोट्स बनाए थे, वो भी बहुत अच्छे से, तो इसीलिए मैं इस बार दोबारा उस पर टाइम नहीं वेस्ट कर रहा। हाँ, मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेता हूँ, जो जो सर क्लास में करा रहे हैं ना, वो मैं रफ में क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेता हूँ अपने इस डिजिटल राइटिंग पैड पे। एंड बाकी जो कुछ क्वेश्चन मुझे ऐसे लगते हैं कि यार ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको मैं अलग से नोटबुक में लिख लेता हूँ। तो ऐसा है कि इसमें मुझे नोट्स बनाने में थोड़ा सा टाइम सेव हो जाता है, पर मैं वही है कि क्वेश्चन ऑलरेडी प्रैक्टिस कर रहा हूँ लिख लिख के, एंड कुछ कुछ क्वेश्चन जो ओरली हो जाते हैं वो तो मैं ओरली कर लेता हूँ, पर जो हाँ कैलकुलेशन वाले होते हैं वो मैं करता हूँ। तो मुझे भी ऑलमोस्ट टाइम उतना ही लग जाता है जितना बाकी लोग को लगता है। हाँ जो लोग बहुत ज़्यादा टाइम लगा रहे हैं ना, लाइक तीन घंटे चार घंटे, तो वो लोग थोड़ा टाइम कम करने का कोशिश करो, ठीक है। लाइक लेक्चर 1.5 पे कर दो अगर तुम्हें नोट्स बनाने में ज़्यादा टाइम लग रहा है तो, या तो फिर टू एक्स पे कर दो, पर देखो एक एवरेज टाइम ही देना, ऐसे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना, because तुम्हें क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करनी है, तो क्वेश्चन प्रैक्टिस को भी थोड़ा ज़्यादा टाइम देना, ऐसा नहीं है कि सिर्फ लेक्चर ही देखते बैठ गए। वैसे तो एम आर सर क्लास में बहुत सारे क्वेश्चन कराते हैं, तो ये एक चीज़ अच्छी है कि क्वेश्चन प्रैक्टिस वहाँ भी हो जाती है। तो गाइस फाइनली मेरा फिजिक्स का लेक्चर पूरा हुआ एंड मैं आपको टाइम दिखा देता हूँ, वन आवर फोर्टीन मिनट्स हो रहे टाइम, तो मुझे इतना टाइम लग गया इसको करने में। एनीवेज इसके बाद फिर मुझे केमिस्ट्री के लेक्चर का पीडीएफ करना है, तो मैं उसके पीडीएफ से ही देख लूँगा। अगर मुझे लगा कि कुछ टॉपिक देखने लायक है लेक्चर में से तो मैं लेक्चर देख लूँगा, नहीं तो मैं मोस्ट प्रोबेबली पीडीएफ ही देखूँगा। वैसे फ़िलहाल अभी मेरा लेक्चर सिक्स चल रहा है, तो मैं अभी लेक्चर सिक्स ओपन कर लेता हूँ। तेईस पेज का है पूरा, चलो ठीक है। हाँ तो देखो मैं इनऑर्गेनिक पीडीएफ से कर रहा हूँ तो इसमें भी मेरा थोड़ा टाइम बच जा रहा है। बाकी यही है कि मैं जो अपना दिन है ना वो प्रॉपरली शेड्यूल करके चलता हूँ, ताकि मुझे इतने टाइम में इतने लेक्चर्स करने हैं, जिससे कि कम टाइम में मेरे ज़्यादा टॉपिक्स हो पाते हैं। एंड ऑलरेडी मैंने लास्ट ईयर ये चीज़ें कर रखी है, तो इस वजह से मुझे उतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता लेक्चर्स करने में, थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि चीज़ें पढ़नी तो पड़ती है। भले लास्ट ईयर किसी ने कितना भी पढ़ा उसे दोबारा से पढ़ना पड़ेगा ही, क्योंकि यार लास्ट ईयर के एग्जाम को हो गए छः सात महीने, छः सात महीने में तो यार कोई भी बंदा ना टॉपिक थोड़ा थोड़ा भूल ही जाता है। तो इस तरीके से मेरा फिजिक्स और केमिस्ट्री इतने टाइम में हो जाता है। बाकी मैं डीपीपीस आगे करूँगा तो मैं उसका भी आपको आगे बताता हूँ कि मैं उससे कैसे कम टाइम में या फिर उसे मैं कैसे मैनेज करके चल रहा हूँ। ओके, तो मेरा इनऑर्गेनिक का ये वाला पार्ट पूरा हुआ। एक्चुअली मैं पहले पीडीएफ से कर रहा था, बट मैं एक क्वेश्चन पे अटक गया था, तो फिर इसके लिए मैंने लेक्चर ओपन कर लिया। देन फिर आगे का आधे घंटे का पार्ट था तो वो मैंने लेक्चर से कंटिन्यू किया। एंड टाइम मैं आपको दिखाऊँ तो वन आवर फिफ्टीन मिनट्स हो गए, तो मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगा लेक्चर करने में, थोड़ा ही टाइम लगा। एंड अभी मुझे याद है कि हाँ यार मुझे BIOLOGY के लिए रेस्पिरेशन का लेक्चर देखना था ना, तो मैं वही ढूंढ रहा था अभी यूट्यूब पे। सो अभी मुझे मिला है हमारे विपिन सर का, तो मैं उनका ही लेक्चर देखूंगा यार। पता नहीं क्यों लेकिन आजकल विपिन शर्मा सर की क्लास देखने में ना बहुत मज़ा आता है।
Absolutely good. My name is Doctor Vipin Kumar Sharma और मैं आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं।
हाँ तो अगर मैं अपने BIOLOGY का बताऊँ तो मैं उसका वन शॉट से कर रहा हूँ, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। उसमें भी मैं मोस्टली बॉटनी के लेक्चर्स देखता हूँ वन शॉट के। बाकी जूलॉजी तो थोड़ा बहुत स्ट्रॉन्ग है ही, तो इसलिए जूलॉजी के उतने नहीं, बॉटनी के मैं देख लेता हूँ, क्योंकि यार बॉटनी में ना चीज़ें याद करने को थोड़ी मुश्किल होती है, है ना। जूलॉजी में अपन याद कर लेते हैं बिकॉज वो Dailylife से थोड़ा ज़्यादा रिलेट हो जाता है, पर बॉटनी उतना रिलेट नहीं हो पाता, इसीलिए उसको याद करने के लिए उसके लेक्चर्स वगैरह मैं देख लेता हूँ। एंड कौन से टीचर से कर रहा हूँ तो फिलहाल मैं विपिन शर्मा सर का कर रहा हूँ, ये मैंने आपको बताया ऑलरेडी। एंड मैं आकांक्षा मैम का भी कभी करता हूँ, जो मुझे टीचर अच्छे लगते हैं ना मैं उनका कर लेता हूँ। मैं ये नहीं देखता कि कौन सा टीचर है कौन सा नहीं, बिकॉज मैंने ऑलरेडी वन शॉट ना लगभग सारे टीचर के कर रखे, सारे प्लेटफॉर्म के। तो जिस टीचर का जो लेक्चर अवेलेबल रहता है यूट्यूब पे मैं वो देख लेता हूँ, बिकॉज ऑफकोर्स हर टीचर बेस्ट है, तो इसमें कोई शक की बात है ही नहीं कि यार इस टीचर से अच्छा रहेगा इस टीचर से नहीं रहेगा, है ना। तो चलो भाई मैंने ऑलमोस्ट वन आवर का जो है लेक्चर कर लिया पूरा, एंड मुझे फिर नींद आ गई यार, तो मैंने सोचा कि फटाफट से मैं डीपीपीज जो है वो पूरे कर लेता हूँ, उसके बाद सोऊंगा।
एंड हाँ, अगर डी पी पीज़ की बात करें तो डी पी पी में ऑलरेडी ऊपर एक टाइमर चल रहा होता है ना, तो अब ये भी एनालाइज किया करो कि आपने पिछला डी पी पी कितने टाइम में किया था एंड ये वाला कितने में कर रहे हो। देखो वैसे तो ऐसा नहीं है कि टाइम कम ही लगाओ तो क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो रहे तो छोड़ के भाग जाओ, ऐसा नहीं है, पर हर बार अपने पिछली बार से थोड़ा सा बेहतर करने की कोशिश करो बस। ऐसा नहीं है यार कि एकदम से दस मिनट में ही करना है, बाकी सारे क्वेश्चन छोड़ दिए दस मिनट में जितना हुआ उतना ही किया, ऐसा नहीं है। तो ये है कि फिजिक्स के डी पी पी में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है एंड, uh, इनऑर्गेनिक में थोड़ा कम टाइम लगता है, वो आपके कॉन्सेप्ट पे डिपेंड करता है कि आपने कितना कॉन्सेप्ट ऑलरेडी क्लियर कर रखा है। तो अगर क्वेश्चन सॉल्व करने में ज़्यादा टाइम लग रहा है ना, तो क्वेश्चन की गलती मत निकालो, खुद ये देखो कि तुमने कॉन्सेप्ट ही नहीं क्लियर कर रखा है उसका, तभी तुम्हें ज़्यादा टाइम लग रहा है। नहीं तो फिजिक्स में भी अगर तुम कॉन्सेप्ट क्लियर रखोगे ना तो उतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता, थोड़ा बहुत लगता है, क्योंकि यार पता है कि सेम टाइप के क्वेश्चन आने वाले, सेम एंगुलर मोमेंटम पूछेगा, सेम फॉर्मूला लगाना है, torque is equal to I alpha, यही सब यूज़ करना है यार, है ना, बस लैंग्वेज चेंज कर देते हैं। तो गाइस फाइनली मेरे सारे डी पी पीस पूरे हुए एंड, uh, टाइम मैं आपको दिखाऊँ तो टू आवर्स फिफ्टी टू मिनट्स, यानी कि ऑलमोस्ट थ्री आवर्स, uh, रीसेट होने के बाद लगे एंड थ्री आवर्स रीसेट होने के पहले हुए थे, तो ऑलमोस्ट आज का सिक्स आवर्स हुआ है एंड पूरा हो गया। एक्चुअली क्या है ना कि आजकल मैं इनऑर्गेनिक का पीडीएफ से देख रहा हूँ ना, पहले कैसे फिजिकल केमिस्ट्री का होता था, ऊपर से लेक्चर होता था, ऊपर से उसका डीपीपी भी बहुत टाइम लेता था, इसमें कैसे इनऑर्गेनिक थोड़ा जल्दी जल्दी हो रहा है। तो मे बी मैं अब देखता हूँ, कुछ प्लान करता हूँ, शायद अगले बार से मैं दिन के दो दो लेक्चर के पीडीएफ कर लिया करूँगा, वो तो देखूंगा कैसा, या तो फिर बायो में ज़्यादा टाइम दूंगा या तो फिर इसका डबल कर लूँगा। एनीवेज यार आज के Vlog में तो मैं सिर्फ इतना ही रखता हूँ। आपको बस एक ही चीज़ बोलना चाहूँगा कि ये जो स्क्रीन पे वीडियोस दिख रहे हैं ये देख लेना अगर अब तक नहीं देखा होगा तो, एंड अगर देख लिया होगा ना तब तो फिर सब्सक्राइब ही कर दो यार। अब इतने वीडियोस देख रहे हो तो फ्री में क्यों देख रहे हो भाई, सब्सक्राइब करके जाओ, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, ओके बाय।